हेलो दोस्तों, नमस्कार, मेरा नाम है अमरजीत और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Cyber Guru में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में जानेंगे कि कैसे WordPress के अंदर एडसेंस कोड को लगाया जाता है, यानी कि WordPress में कैसे ads को लगाया जाता है। तो फ्रेंड्स, जब आपको अपने website पर एडसेंस का अप्रूवल मिल जाता है तो एडसेंस क्या करता है कि आपके website पर ऑटो एड शो करता है। यानी फ्रेंड्स, एडसेंस को जहाँ जहाँ लगता है कि ads दिखाने चाहिए वो वहाँ वहाँ पर ऐड दिखाता है। दोस्तों, इससे नुकसान क्या होता है कि आपका सी टी आर काफ़ी ज़्यादा हाई होता है, जिससे आपका एडसेंस बंद होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ऐसे फ्रेंड्स, आपको क्या करना है कि आपको अपने website के अंदर मैनुअली ऐड लगाना है। तो फ्रेंड्स, ये काम आप जो है कोड के थ्रू कर सकते हैं, यानी कि आपको एडसेंस में जाना है और वहाँ से कोड कॉपी करके आपको अपने WordPress के डैशबोर्ड में से पेस्ट करना है। तो आज हम ये सीखेंगे कि कैसे WordPress में एडसेंस कोड को मैनुअली लगाया जाता है। तो फ्रेंड्स, ये काम आप अपने कंप्यूटर से या फिर मोबाइल से कहीं से भी कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर और वहाँ पर सीखते हैं कैसे एडसेंस कोड को मैनुअली लगाया जाता है। सो दोस्तों, अपने website में मैनुअली ऐड लगाने के लिए आपको सबसे पहले अपने एडसेंस में आ जाना है। तो यहाँ से मैं एडसेंस के होम पेज में आ चुका हूँ। यहाँ पर जाने के बाद आपको एक ads का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको इस ads पर क्लिक कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको लिखा हुआ है बाई एड यूनिट का, तो आपको इस बाई एड यूनिट पर क्लिक करना है। देन यहाँ पर आपको डिस्प्ले ऐड, फीड ऐड और आर्टिकल, यहाँ पर तीन तरह के ऐड देखने को मिल रहेंगे। तो आपको जिस भी तरह के ऐड अपने website में यूज़ करना है आप उस वाले ऐड को सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ से अभी मैं डिस्प्ले ऐड को लगाने वाला हूँ, तो यहाँ से मैं डिस्प्ले ऐड को सेलेक्ट करूँगा। तो फ्रेंड्स, ऐड लगाने से पहले आपको दो तीन काम करना है, जैसे कि आपको इस ऐड का नाम देना है। तो यहाँ से आप इस ऐड का नाम कुछ भी दे सकते हैं। तो यहाँ से मैं इस ऐड का नाम देता हूँ डिस्प्ले ऐड थ्री, क्योंकि यहाँ से मैंने पहले से डिस्प्ले ऐड वन और टू चला कर रखा है, इसलिए यहाँ से मैं डिस्प्ले ऐड थ्री नाम इसे दे देता हूँ। देन इसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर इसका साइज लिखा हुआ है कि आप जो है ऐड का साइज क्या रखना चाहते हैं, स्क्वायर, हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल। तो यहाँ से अगर इसे हॉरिजॉन्टल करेंगे तो आपका जो ऐड है कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। अगर आप इसे वर्टिकल करेंगे तो आपका ऐड कुछ इस तरीके से शो होगा। तो यहाँ से मैं इसे हॉरिजॉन्टल कर देता हूँ। देन इसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर लिखा हुआ है ऐड साइज का, तो आपको यहाँ से ऐड का साइज़ सेलेक्ट करना है कि आप जो है अपने ऐड का साइज़ क्या रखना चाहते हैं। अगर आप इसे रिस्पॉन्सिव करते हैं दोस्तों तो आपका जो ऐड है वो website के लिए लैपटॉप में दोस्तों आपका जो ऐड है वो अलग तरीके से दिखेगा और मोबाइल में अलग तरीके से दिखेगा। यानी कि फ्रेंड्स, आपका जो ऐड है मोबाइल और लैपटॉप के अकॉर्डिंग चेंज होता रहेगा अगर आप इसे रिस्पॉन्सिव रखेंगे तो। नहीं तो फ्रेंड्स, अगर आप इसे फिक्स करेंगे तो आपका जो ऐड है हर जगह सेम दिखेगा, यानी कि यहाँ पर जो आप रेशियो रखेंगे वही रेशियो में ऐड आपका हर जगह दिखेगा, चाहे तो वो फ़ोन हो गया या फिर कंप्यूटर या फिर लैपटॉप हो गया। तो यहाँ से मैं इसे रिस्पॉन्सिव कर देता हूँ। देन इसके बाद फ्रेंड्स, आपको सिंपली क्रिएट पर क्लिक करना है।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ से आपको जो है एक एच टी एम एल कोड देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपली इस एच टी एम एल को पूरा कॉपी कर लेना है। तो यहाँ से मैं इस एच टी एम एल कोड को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। नहीं तो फ्रेंड्स आपको नीचे यहाँ पर लिखा हुआ कॉपी कोड स्निपेट का, तो अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से भी आपका कोड जो है वो कॉपी हो जाएगा। अब फ्रेंड्स आपको जाना है अपने WordPress के डैशबोर्ड में। WordPress के डैशबोर्ड में दोस्तों आपको लेफ्ट साइड में जो है एक ऑप्शन मिलेगा विजेट्स का। तो फ्रेंड्स यहाँ से आपको जाना है अपीयरेंस में और यहाँ से जाना है कस्टमाइज में। तो फ्रेंड्स यहाँ से यहाँ पर आने के बाद आपको जो है जाना है विजेट्स में। देन यहाँ पर दोस्तों आपको जो है देखने को मिल जाएगा आपके थीम में क्या-क्या विजेट्स दिए हुए हैं। तो आपको जहाँ पर भी ऐड दिखाना है आपको सिंपली उस वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। तो अभी जो है मैं ऐड को जो है लगाने वाला हूँ। तो यहाँ से मैं फ्रंट पेज लिखा हुआ है टॉप सिलेक्शन, टॉप सेक्शन में सेलेक्ट करूँगा। देन यहाँ से जाना ऐड अ विजेट में। तो फ्रेंड्स अगर आप जो भी थीम यूज़ कर रहे हैं आपको सभी थीम में ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यानी कि हेडर, फुटर और साइड बार, ये सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आपको जहाँ पर भी ऐड लगाना आपको सिंपली उस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। तो यहाँ से मैं टॉप सेक्शन को सिलेक्ट करूँगा। देन यहाँ से जाना आपको ऐड अ विजेट में, इसके बाद जाना आपको कस्टम एच टी एम एल में। तो भी आपने जो कोड कॉपी किया था एडसेंस से, आपको उस कोड को यहाँ पर लाकर पेस्ट कर देना है। तो मैं इसे पेस्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ से हमारा जो कोड है वो आ गया है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ का डन करना है और यहाँ से पब्लिश कर देना है। सो फ्रेंड्स यहाँ से हमारा जो कोड है वो पेस्ट हो गया है। अब चलिए चलते अपने website पर और वापस से इस पेज को रिफ्रेश करते हैं। सो फ्रेंड्स जैसे कि आप लोग देख पाएँ कि यहाँ पर जो है ऐड दिखना स्टार्ट हो गया है। हमने यहीं पर ऐड लगाया था फ्रंट पेज में, टॉप सेक्शन में, जो कि यहाँ पर दिख रहा है। तो इसी तरीके से दोस्तों आप लोग जो है एडसेंस में जाकर अलग-अलग तरीके से ऐड लगा सकते हैं। दोस्तों जब ये काम हो जाए तो आपको सिंपली इसे डन कर देना है। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जो डिस्प्ले ऐड के अलावा फीड ऐड और आर्टिकल ऐड भी देखने को मिल जाएंगे। अगर आप लोग कमेंट करेंगे कि इन तीनों ऐड के बारे में अलग से वीडियो बनाया जाए तो मैं इस पर भी वीडियो बना दूंगा। तो फ्रेंड्स आप लोग जो है इन ऐड के अलावा भी डिस्प्ले ऐड और फीड ऐड भी यूज़ कर सकते हैं अपने website में। दोस्तों हालांकि डिस्प्ले ऐड काफ़ी अच्छा ऐड रहता है, इसमें काफ़ी ज़्यादा इंप्रेशन मिलता है। सो यहाँ पर दोस्तों आप जो है अपने विजेट्स में जाके और भी अलग तरीके से ऐड को लगा सकते हैं। सो दोस्तों यही तरीका है एडसेंस कोड को मैनुअली अपने website में लगाने का। और दोस्तों मैं उम्मीद करूँगा कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करना, और अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि यहाँ पर आपको डेली नए नए वीडियोस देखने को मिलते ही रहेंगी। दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे ऐसे किसी मज़ेदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।